नमस्कार दोस्तों, DD React पर आपका स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज एक और वीडियो लेकर आया हूं। इनफैक्ट एक वीडियो नहीं है, इसमें दो वीडियो के हिस्से हैं। अब दोनों पूरे पूरे में नहीं चला सकता था क्योंकि बहुत ज़्यादा वीडियो बड़ी हो जाती, मतलब एक डेढ़ डेढ़ घंटे से ऊपर की वीडियो हो जाती। तो मैंने इन दोनों वीडियो को एक साथ लिया है, उनमें से जो उसका बेस्ट पार्ट था वो निकाला है। तो एक वीडियो है सना अमजद जी का और एक वीडियो है अपने रियल एंटरटेनमेंट वाले सोहेब भाई का। तो अब अब से कुछ दिन पहले हमने एक जो वीडियो दिखाया था कि इस पाकिस्तानी ने बोला कि प्लीज़ मोदी जी पाकिस्तान के पीएम बन जाओ।
तो इससे अच्छा तो वो मोदी है, यकीन माने उसके लोग उसे कैसे मानते हैं और वो कैसे अपने लोगों के साथ संसेर है मोदी। हमें मोदी मिल जाए, हमें तो नहीं नवाज शरीफ चाहिए, ना बेनज़ीर चाहिए, ना हमें इमरान खान चाहिए, कोई भी नहीं, जनरल मुशर्रफ भी नहीं चाहिए हमें। हमें सिर्फ प्राइम मिनिस्टर मोदी चाहिए जो इस मुल्क के टेढ़ों को सीधा करे, इस मुल्क की मैशियत को ऊपर ले। दुनिया के पाँचवें नंबर पे आ चुके हैं India वाले, आपको पता है।
इस हमारी खबर को जो हमने दिखाया, तो हो सकता है किसी की नज़र पड़ी हो, मैं कह नहीं रहा हूँ कि पड़ी गई हो। तो उसके बाद हमारी मेन स्ट्रीम मीडिया ने भी इस खबर को बड़ी बड़े जोर शोर से उठाया कि जी देखिए एक पाकिस्तानी कह रहा है कि जी प्लीज़ आ जाइए मोदी जी पीएम बना दीजिए, वो चाहे एएनआई हो, वो चाहे हिंदुस्तान टाइम्स हो, और भी कई मेन स्ट्रीम मीडिया के चैनल्स थे और बाकी जगहों पे सोशल मीडिया पे बड़े ज़ोर शोर से इस खबर को उठाया गया, दिखाया गया। अब इसके बाद इसका रिएक्शन क्या हुआ है पाकिस्तान में, इस पर जो है वो वीडियोज आई हैं उसी भाई साहब से जिन्होंने कहा कि हमें पीएम साहब मोदी जी आप आ जाइए, हमारे पीएम बन जाइए पाकिस्तान के। उनसे सना अमजद ने भी बात की है और सोहेब भाई ने भी बात की है। तो पहले देखते हैं कि सना अमजद के साथ बातचीत में उन्होंने क्या कहा। आबिद नाम है शायद उनका, उन्होंने आबिद भाई ने क्या कहा और फिर अपने सोहेब भाई वाला इंटरव्यू भी सुन लेंगे। तो दोनों में आपको अलग अलग पर्सपेक्टिव हैं या क्या बातें हुई हैं वो सब आपको सुनने को मिलेंगी। तो चलिए सुनते हैं भाई।
इन्होंने नरेंद्र मोदी के हवाले से अपने ख्यालात और अपने जज्बात का इजहार किया। इनका कहना था कि ये नरेंद्र मोदी को चाहते हैं कि वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बने ताकि पाकिस्तान के हालात भी बेहतर हो सकें। इस वक्त India में हर जगह ये ट्रेंडिंग पर जा रहे हैं, चाहे वो मेन स्ट्रीम मीडिया हो, चाहे सोशल मीडिया हो या फिर अखबारात हो। तो इनसे बात करते हैं। आबिद भाई, कैसा लग रहा है आपका पैगाम India तक पहुंच चुका है? आपने नरेंद्र मोदी के लिए जो अपने ख्यालात का इजहार किया, जो मोहब्बत दिखाई, वो इस वक्त हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा देख रहा है।
सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जिन लोगों ने हम लोगों को देखा और अप्रिशिएट किया, जिन लोगों ने comment किए, जिन लोगों ने हमें पसंद किया। देखिए, सच बोलोगे तो हर इंसान आपको पसंद करेगा, जब आप फेक होगे, दो नंबर ही करोगे तो कोई भी आपको पसंद नहीं करेगा। अब हमने जो बातें की थी उस इंटरव्यू में वो बिल्कुल जेन्युइन बातें थी जो हमारे साथ हो रहा है इस मुल्क के बीच में। और मोदी साहब प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के बन जाएं ऐसा नहीं है। हम ये चाहते हैं कि मोदी की क्लास कोई पाकिस्तान में आए कि जिसने अपने लोगों के आठ सालों में अपने लोगों को कहाँ से कहाँ, आठ साल पहले India क्या था, और आठ साल बाद India क्या हो चुका है, आप इस चीज़ को देखिए कि वो कहाँ से कहाँ अपने मुल्क को ले लेके चले गए हुए हैं। तो हम ये चाहते हैं, हम मुब्बे वतन है ना, तो हम लोग ये चाहते हैं कि हमारे पाकिस्तान में मोदी जैसी क्लास कोई आए कि जो इन टेढ़ों को सीधा करे, क्योंकि उसने सारे टेढ़े सीधा करके अपने India को कहाँ से कहाँ लेके गए हैं। तो ये बात थी, इसलिए जो है ना मैंने लोगों का शुक्रिया भी अदा किया है कि उनकी बहुत शुक्रिया कि उन लोगों ने हमें देखा, अप्रिशिएट किया और हमारी बात आगे पहुँचाई। और आप प्लीज़ उसे शेयर करें, क्योंकि वो मोदी साहब तक भी पहुँचे हमारी बात कि हम उन्हें क्या कहना चाह रहे हैं, पाकिस्तान के लिए क्या मैसेज देना चाह रहे हैं, क्योंकि हम दोस्ती करना चाहते हैं। मोदी साहब से दोस्ती होगी तो पाकिस्तान के हालात बेहतर होंगे।
अच्छा आबिद भाई, आपको कब और कैसे पता चला कि आप India में ट्रेंडिंग पे जा रहे हैं? आपके क्लिप जो है वो जगह जगह हिंदुस्तान टाइम पर, ए एन न्यूज़ पर, DD Reaction और मुझे शायद बहुत सारे नाम है जो भी मैं नहीं ले सकती कि हर चैनल, हर main stream media, social media, अखबारात आपका जो एक शॉट है वो लगा रहे हैं, उठा रहे हैं वहाँ से। क्या कहेंगे, कब और कैसे पता चला?
एक्चुअली
वैसे शायद रिएक्शन चैनलों में सबसे पहले मैंने इस वीडियो पर रिएक्शन दिया था, I don't know, बाकी भी हो सकता है दिया होगा लोगों ने। और मुझे भी बड़े सारे उस पर कमेंट्स आए, व्यूज़ बड़े अच्छे आए थे, ऐसा नहीं है कि व्यूज़ नहीं आए थे, आ, लोगों ने देखा, पसंद किया। तो हो सकता है कि मे बी मेरे उस वीडियो पर नज़र मेन स्ट्रीम मीडिया की भी पड़ गई और उन्होंने उठा लिया। मे बी, मैं कह नहीं रहा हूँ कि ऐसा ही हुआ होगा। भाई मैं बिल्कुल छोटा सा यूट्यूबर हूँ यार, कोई बहुत बड़ा यूट्यूबर नहीं हूँ और बहुत बड़ा इन्फ्लुएंसर नहीं हूँ कि बिल्कुल एकदम करोड़ों के ऊपर मेरी पहुँच है। तो खैर ठीक है, अच्छा है, गुड।
इतना कोई हमारा नेटवर्क तो है नहीं, कोई बताने वाले तो लोग हैं नहीं, इतना मीडिया हम लोग यूज़ करते भी नहीं हैं। तो रात को एक मीडिया वाला दोस्त है, मैं तो अपनी, आपको पता है गारमेंट्स का सिलसिला है हमारा, मैं तो अपनी स्टॉल पे बैठा हुआ था, तो वो मेरे पास आया, मुझे कहता आबिद भाई पता है आप बड़े फेमस हो गए हो। मैं कि यार मुझे तो नहीं पता। तो कहते वो सना अमजद के साथ आपने एक इंटरव्यू किया था और वो बड़ा फेमस हो गया, पूरी India में वो चल रहा है और हर लोग उसे देख रहे हैं, लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं। तो मुझे उस टाइम थोड़ा सा प्राउड भी फील हुआ, लेकिन थोड़ा डर भी रहा था कि पाकिस्तानी जो है ना, जिन पाकिस्तानियों के दिल दुखते हैं उन बातों से, देखिए बात तो सच है और उससे अब दिल दुखे तो उसमें मेरा तो कुछ नहीं है। मैं तो सच बोल रहा हूँ कि हम भी चाहते हैं ना कि हमारा भी India की तरह तरक्की हो, पाकिस्तान ऐसे तरक्की करे, दुनिया में पाकिस्तान का नाम हो। जैसे गूगल का सीईओ है वो भी India का है, बरतानिया का वज़ीर आज़म है वो भी India का है, मतलब दुनिया में India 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 हो रहा है, तो पाकिस्तान क्यों नहीं हो सकता? कि हम लोग करप्ट हैं, हम लोग चोर हैं, हम लोग अपनी बाहर प्रॉपर्टियाँ बनाते हैं, इसलिए हमारा नाम नहीं है ना। तो हमें चोरियों से बचना चाहिए, हमें लंदन में अपने फ्लैट नहीं बनाने चाहिए, पाकिस्तान में करना चाहिए सारा कुछ, तो पाकिस्तान भी इंशाअल्लाह तरक्की करेगा।
अच्छा आबिद भाई, India की तरफ से तो आपको बहुत प्यार मिल रहा है, तो पाकिस्तान में कितने लोगों ने इंटरव्यू देखने के बाद आपको तनकीद की या कोई धमकियां तड़ियाँ शड़ियाँ आई अभी तक?
लोगों का तो मैं अभी कुछ ज़्यादा नहीं बताऊंगा, आप बिलीव करें कि मैं रात को अपने घर जब गया ना, तकरीबन एक बजे का टाइम था, बाय गॉड मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, जो बात करूँगा बिल्कुल सच कर रहा हूँ। जब मैं अपने घर गया तो मेरी फैमिली सारी ना एक जगह पे जहाँ टीवी होता है, सारे उधर बैठ के कमेंट्स करते हैं आपस में।
उन्होंने जब ये सारा कुछ देखा तो जाते ही जो है ना, पंजाबी में कहते हैं छित्तर परेड जो है ना वो मेरी हुई है, जो सच है। उन्होंने कहा जी तुम पाकिस्तानी हो, तुमने ये बातें क्यों की, ऐसी बातें करनी चाहिए पाकिस्तानी होके। जिनमें से एक दो पढ़े लिखे भी मेरे थे भाई, जिन्होंने मुझे अप्रिशिएट किया कि यार आप बात बिल्कुल सही कर रहे थे, आपने गलत नहीं की। क्योंकि हम मुब्बे वतनी में ना इतना भूल जाते हैं सब कुछ कि हम सच को भी सच बोलना नहीं चाहते। अब मुझे बताइए, India गाड़ी अपनी बनाता है, India सुई अपनी बनाता है, India ईच एंड एवरीथिंग कोशिश करता है अपनी, उसका एक्सपोर्ट है, दुनिया में उसका नाम बन रहा है। आने वाले टाइमों में चाइना जैसे पहचाना जाता है ना, इस तरह India पहचाना जाएगा। हम India की बात इस तरह करते हैं कि हम ट्विन्स हैं, ट्विन्स भाई जैसे होते हैं ना, कि India हमारा बड़ा भाई है, हम उसके छोटे भाई हैं। ये तो बात माने, एक एक ही था सब कुछ, उसमें से एक लाइन खींच दी गई, इधर पाकिस्तान हो गया, इधर India हो गया, लोग तो सारे सेम थे। तो हम लोग India की बात इस तरह इसलिए करते हैं कि India को हम पसंद करते हैं, हम उन्हीं में से ही हैं, वो हम में से हैं। तो हम आपस में, हमारी देखें ना, कल्चर सेम है, लैंग्वेज सेम है, लोग सेम है, बातें सेम है, इंडियन मूवीज़ देखते हैं, इंडियन स्टाइल बनाते हैं, तो फिर India को तारीफ़ करते हुए तकलीफ़ क्यों होती है हमें? इसका मतलब ये कि हमें सिखाया ये गया है कि India बुरा है, India के साथ सिर्फ जंग करनी है। लेकिन बात तरक्की की है, मोदी साहब की है, तो मोदी साहब क्लास हैं, उसे तो हम मानेंगे क्लास। उसने India का नक्शा चेंज कर दिया उस बंदे ने, उस बंदे ने हर कुछ चेंज, कश्मीर जो पाकिस्तानी कश्मीर और एक इंडियन कश्मीर है, दोनों को कंपेयर करें, India में क्या तरक्की कश्मीर में हुई है और पाकिस्तान में सिर्फ आपने एक लीक करवाई।
आपको ये नहीं लगता कि पाकिस्तान की नाकामयाबी की वजह ये है कि हम किसी को अप्रिशिएट नहीं करते, अगर किसी ने अच्छा काम किया तो उसे मोटिवेट नहीं करते, उसे ऑन नहीं करते? पाकिस्तान यूट्यूबर्स ने या पाकिस्तानी चैनल्स ने हमारी खबर चलाई, किसी ने ना आपको क्रेडिट दिया ना मेरा नाम चलाया। तो आपको नहीं लगता कि ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ा एक फ़र्क है? अब आप देख लें, हमसाया मुल्क भारत, वो हमें अप्रिशिएट कर रहा है, हमारा नाम चला रहा है, तो खुशी की बात होती है ना, अच्छा लगता है। लेकिन हमारे मुल्क में बैठे हुए, एक शहर में बैठे हुए लोग जो है वो हमारा नाम चलाने से कतराते हैं, ये बताने से डर रहे हैं कि सना अमजद की वीडियो और आबिद भाई बोल रहे हैं।
हम लोग ना आपस में जेलस बहुत होते हैं, जिसकी वजह से हम लोग तरक्की नहीं कर पाते, एक दूसरे की टांग खींचते हैं। पाकिस्तान तरक्की क्यों नहीं करता? पाकिस्तान यकीन कीजिए तरक्की इसलिए नहीं करता, और तकलीफ़ क्यों है हमें? पाकिस्तान से तकलीफ़ नहीं है, पाकिस्तान के लोगों से जिन्हें हमने वोट डाले और ये ऊपर आए। अब तकलीफ़ किस चीज़ की है मैडम? तकलीफ़ इस चीज़ की है कि हम लोगों ने टैक्सेस दिए, हर चीज़ पे टैक्स पे किया, हमारे बच्चे घर में भूखे मर रहे हैं, लेकिन हम गवर्नमेंट को टैक्स देते हैं। अब वो गवर्नमेंट को कोई रिटर्न तो करना चाहिए ना किसी भी सूरत में, कि हमारे बच्चों का इलाज हो जाए, हमारे बच्चों की आप यकीन करें बच्चों को हम पढ़ा नहीं सकते। जो हमारा सीन है ना इस टाइम कि अब हमने अपने बच्चों को इंग्लिश स्कूलों से हटा के गवर्नमेंट के स्कूलों में डाला है, जहाँ फ़ीस कम है, और यकीन करें कि जहाँ के जो हालात हैं ना, आप अपने बच्चों को कभी ना उधर भेजें। तो हम अपने बच्चों को मजबूरन उधर भेजते हैं, क्यों कि हालात ऐसे रोटी पूरी करें या बच्चों को पढ़ाएं। Modi ji I love you, यकीन कीजिए, उसने उसे ये नहीं देखा कि अमेरिका हमसे नाराज़ हो जाएगा, उसने आम आदमी को देखा कि मेरे आम आदमी को फ़ायदा कैसे मिलेगा। रशिया से उसने पेट्रोल लिया जहाँ से अमेरिका मना करता रह गया उसे, उसने पेट्रोल लेके दिखाया।
बिल्कुल ऐसा ही है।
अब आप तो अमेरिका के इत्तेहादी भी नहीं हो, आप क्यों नहीं ले सके रशिया से पेट्रोल? अपने लोगों के लिए क्यों फ़ायदा नहीं? क्योंकि आपकी कमीशनें नहीं बनती, आपको नोट नहीं मिलते। मेन वजह ये है। 1947 में इंडिया पाकिस्तान अलग ना ना हुआ होता तो आज हम टमाटर बीस रुपये किलो ही ले रहे होते और हमारा पेट्रोल एक सौ पाँच रुपये लीटर ही होता। 270 और 105 में बड़ा फ़र्क होता है मैडम। तो इसलिए मैं कहता हूँ अगर हम इंडिया में होते ना, आज इंडिया पाकिस्तान एक होता, वज़ीर आज़म एक होता, फ़ौज एक होती, एक्सपेंस भी बचते, पाकिस्तान सुपर पावर बनता, मतलब पाकिस्तान इंडिया ये सुपर पावर बनता, चाहे एशिया की सुपर पावर बनता। मोदी साहब को मैं लाइक करता हूँ, बहुत पसंद करता हूँ और बहुत प्यार करता हूँ मोदी साहब से। और क्यों करता हूँ? देखें, लोग मुझसे नफ़रत करते हैं इस बात को लेके कि मैं मोदी साहब को लाइक करता हूँ। अब मैं क्यों उन्हें लाइक करता हूँ? एक तो मैंने उनकी हिस्ट्री देखी है मैडम, वो हमारे जैसे बंगलों में महलों में नहीं रहते।
नहीं रहते।
सबसे बड़ी क्वालिटी उस बंदे की ये है, वो अभी भी एक नॉर्मल सा रूम है जिसमें वो अपनी ज़िंदगी बसर कर रहा है। उसे नहीं चाहिए कोई बंगले गाड़ियाँ, कुछ नहीं चाहिए, ना उसने शादी की, ना उसे अपनी औलाद के लिए कुछ चाहिए, वो सिर्फ अपने लोगों के लिए। मैडम सबसे बड़ा लफ्ज़ जो मेरा ना, उस पर गौर कीजिए कि वो अपने लोगों के लिए जीता है, वो अपने लोगों का फ़ायदा सोचता है। वो देखिएगा नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर भी मोदी साहब ही हैं, और अगर अगले नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब हुए तो इंडिया की तकदीर बदल जाएगी, और वो बड़े अनलकी होंगे कि मोदी के होते हुए किसी और को वज़ीर आज़म बना दे।
और आपको पता है अब तो इंडिया में रहने वाले मुसलमान भी जो है नरेंद्र मोदी के गुण गाने लग गए हैं।
जी मैडम, क्योंकि वो मोदी साहब सबके साथ एक इक्वल सलूक कर रहे हैं। देखिए मीडिया जो दिखा रहा है ना वो रियल में नहीं है। आपके भी पाक इंडिया में बड़े जानने वाले होंगे। किसी इंडियन मुसलमान को आप फ़ोन कीजिए, उससे आप पूछें कि आप बहुत तंग हैं, मोदी साहब आपको मार रहे हैं, लोग पकड़ के ले गए, सिर्फ मीडिया दिखा रहा है ये, ऐसा कुछ नहीं हो रहा। इंडिया तो हमारा दोस्त है, हमारा भाई है, हमारा हमसाया है, हम ट्विन्स हैं एक ही में। जैसे पिंडी और इस्लामाबाद है ना, इस तरह इंडिया और पाकिस्तान है। और मोदी साहब आपके लिए ये है कि यकीन मानिए, मैं पाकिस्तानी होके इतनी बड़ी बात कर रहा हूँ, हालांकि लोग बड़ा इसका रिएक्ट देंगे, बुरा मनाएंगे। आपको वाकई हम बहुत लाइक करते हैं, आपको पसंद करते हैं, और रियली हम चाहते हैं कि मोदी जैसा प्राइम मिनिस्टर हमारे मुल्क में हो, जो हमारे मुल्क को भी ऐसे तरक्की करे, दुनिया के पाँचवें नंबर पे आएँ और फिर एक नंबर पे जाएँ, पेट्रोल सस्ता मिले, आटा दाल घी हमें सस्ती मिले, आम बंदे की यही होती है। और आपसे मिलने की रियली बड़ी ख्वाहिश थी। वो पता है एक आम आदमी कैसे आप तक पहुंच सकता है, ये तो सब झूठी बातें हैं, लेकिन दिल की ख्वाहिश थी वो मैंने जाहिर कर दी।
अस्सलाम वालेकुम।
जी वालेकुम सलाम।
चलिए अब सोहेब भाई वाला वीडियो आ गया, लेकिन उसके पहले जो बातें इन्होंने कही हैं, देखिए जो सच्चाई होती है वो ऑलवेज कड़वी लगती है, चुभती है, क्योंकि वो मेरे मुताबिक नहीं होती।
मैं ये नहीं कह रहा कि जी पाकिस्तान पूरा का पूरा ख़राब है, नहीं, लेकिन मैक्सिमम लोग वहाँ पे ख़राब हैं। ख़राब इन द सेंस कि उनकी सोच नेगेटिव है, भारत के लिए वो अच्छी बात अपने दिमाग में नहीं रखते, India के लिए वो बुरा भला कहते हैं, हिंदुओं को वो नीची नज़रों से देखते हैं। और ये मैं बात नहीं कर रहा क्योंकि मुझे दो साल हो गए हैं रिएक्शन वीडियो करते हुए और इस बीच मैंने हज़ारों पाकिस्तानियों को सुना है और जब उनका माइंडसेट मैंने देखा है तो उसमें बड़े कम लोग होते हैं इनके जैसे, आबिद भाई जैसे बड़े इक्का दुक्का लोग होते हैं जो रियली अप्रिशिएट करते हैं। वो कहते हैं कि नहीं, जो आप हकीकत है उसको देखिए, उसको बयां कीजिए। तो थैंक यू आबिद भाई और थैंक यू सना जी कि आपने इनकी बातों को पहुंचाया यहाँ पे, और आबिद भाई की बातों को पूरे India ने देखा और फिर से अभी देख रहा है। और मुझे लगता है कि पाकिस्तान के लोगों को आबिद भाई से नफरत करने के बजाय उन्हें प्यार देना चाहिए। इसलिए प्यार देना चाहिए कि वो बंदा वाकई पाकिस्तान के लिए अच्छी सोच रखता है, वाकई वो पाकिस्तान को आगे बढ़ता देखना चाहता है, वाकई वो पाकिस्तान को एक नंबर पे देखना चाहता है कि जी हम इकोनॉमिकली भी हम मजबूत हुए हैं, हम अपनी इमेज के लिए भी अच्छे हुए हैं। तो ये सारी बातें जो हैं वो एक उस पाकिस्तानी को बहुत चुभेंगी जिसको लगे अच्छा दुश्मन के साथ हमारा कंपेयर कर रहे हो, हम कम नहीं हैं, हम सबसे आगे हैं। लेकिन इसी सोच ने आपको आज कहां से कहां पहुंचा दिया है। इसमें किसी दूसरे सबूत की जरूरत नहीं है। पिचहत्तर साल पहले आप लोगों की हालत क्या थी और पिचहत्तर साल बाद आप लोगों की हालत क्या है, आप खुद से कंपेयर कीजिए, खुद आप समझ जाएंगे कि आबिद भाई ने जो बातें कही हैं वो बातें सही हैं, गलत हैं या हवा हवाई। चलिए अब आगे शोएब भाई के साथ भी इनका इंटरव्यू है तो वो भी देख लेते हैं भाई।
आपका नाम ये तो मैं पूछूंगा नहीं क्योंकि मुझे पता है आपका नाम क्या है। और आजकल आपकी एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हुई है कि जिसमें आप ये बोल रहे हैं कि हम हमें ना तो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ जैसा चाहिए, ना ही इमरान खान जैसा चाहिए, ना ही कोई ऐसा वैसा चाहिए, हमें प्राइम मिनिस्टर जो चाहिए India का, जैसे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैं उन जैसा चाहिए। मुझे बताएं क्या रीज़न है, पाकिस्तानी हैं आप और आप कह रहे हैं कि India का प्राइम मिनिस्टर चाहिए या उस जैसा चाहिए?
सबसे बड़ी बात यह है, देखिए हम भी पाकिस्तानी हैं, आप भी पाकिस्तानी, यार इस मुल्क में पैदा हुए हैं, इस मुल्क के लिए जान हाजिर है हमारी, सब कुछ हाजिर है।
ठीक है,
लेकिन मकसद ये कि एक इंसान आपको नज़र आ रहा है कि यार एक इंसान ने अपने लोगों के लिए क्या किया है, तो हम उसे कैसे बुरा कह दें?
ठीक है,
आप समझें इस चीज़ को। अब मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि हम जब से इस मुल्क में हमने होश संभाली है, हमने सब कुछ देखा है, बचपन से यही सुनते आ रहे हैं बेहतर हो जाएगा, बेहतर हो जाएगा, बेहतर हो जाएगा। मुझे सिर्फ एक सवाल का जवाब चाहिए अपनी गवर्नमेंट से, सब लोगों से, जो स्टैब्लिशमेंट है, जो भी अदारे हैं यार, मैं हाँ बिल्कुल, मैं सिर्फ ये सवाल करना चाहता हूँ कि हम लोगों से क्या गलती हुई है, हम लोगों ने आपके साथ क्या गलत किया?
ठीक है, जो भी पाकिस्तान को चला रहे हैं कह लें आप।
देखिए आम सिविलियन जो आम अवाम है उसने आपको टैक्स नहीं दिया।
हाँ दिया
एक चिंगम बबल हम ख़रीदते हैं, कोई भी एवरीथिंग, कोई भी चीज़ लगा लें आप, उस पर हम टैक्स पे करते हैं अपनी गवर्नमेंट को, और दुनिया से ज़्यादा पे करते हैं जो दुनिया दे रही है ना
ठीक है, पच्चीस परसेंट ऑलमोस्ट हम कर रहे हैं, और जो कि बहुत ज़्यादा जीएसटी है, ऐसे ही है।
जी, बहुत ज़्यादा हम पे कर रहे हैं।
ठीक है,
उसका रिटर्न होता है पूरी दुनिया में। कहीं भी आप चले जाओ, अमेरिका, यूरोप, एशिया के भी ममालिक में चले जाओ तो उसका रिटर्न मिलता है। रिटर्न की सूरत में आप बीमार हो गए तो आपका यार ये सब झूठ है, झूठे इलाज हैं। हम बीमार हुए थे, हमारे कुछ, हम जब हॉस्पिटल में धक्के खाए तो हमें समझ आई कि सब फेक है।
ठीक है। ठीक है। अच्छा मुझे ये बताएँ कौन सी ऐसी पॉलिसी आपको India के प्राइम मिनिस्टर की बेहतर लगी है या उनके गवर्नमेंट की बेहतर लगी है जिसकी वजह से आपने डायरेक्ट ही बोल दिया कि भाई हमें वैसा प्राइम मिनिस्टर आपने पहले ये बताएँ आपने बोला है कि नहीं?
जी सर, बिल्कुल बोला है मैंने, इसकी तस्दीक तस्दीक मैं इसकी करता हूँ।
कौन सी पॉलिसी बेहतर लगी है?
एक नरेंद्र मोदी साहब आई लव यू और एक वो तैयब उर्दगान साहब, इनको भी आई लव यू.
अच्छा।
ये दो लोग मैंने अपनी ज़िंदगी में ऐसे देखे कि जो अपने लोगों के लिए जीते हैं, जो अपने लोगों के लिए, अपने लोग कौन होते हैं?
ठीक हो गया।
जो आपकी आवाम है, उसके लिए।
ऐसे ही है।
पाकिस्तान में पैदा हुए प्राउड पाकिस्तानी, यार हम हैं पाकिस्तानी पाकिस्तानी।
मैं भी प्राउड पाकिस्तानी हूँ।
लेकिन यकीन मानो अब दिल पता क्या करता है कि हमें India में ही पैदा होना चाहिए था। क्यों? हमारे बच्चे तो सुकून में होते यार, हम India में पैदा होते, हमारे बच्चे जो इधर गाड़ी ख़रीदते हैं हम लोग तीस लाख रुपए की, उधर आज भी बारह लाख रुपए की गाड़ी है यार वो।
ठीक हो गया। ठीक हो गया।
तो मतलब कि उन्होंने अपने लोगों के लिए जो है अच्छे से अच्छा सोचा, अपने लोगों को फ़ायदा दिया। अभी आप देखिए हमारा मुल्क सुनने में आ रहा है ब्लैक लिस्ट में जा रहा है, क्यों जा रहा है यार? वजह हमने पैसे नहीं दिए, हमने आपको टैक्स नहीं दिए, हमने आपका कोई पैसा मारा, आपने डबल डबल टैक्स हम लोगों से लिए।
हाँ हाँ। जो आप ये बिजनेस कर रहे हैं इसकी आप किराया नहीं देते, टैक्स नहीं देते क्या?
भाईजान ये जो एक चीज़ लेके आता हूँ ना तो गवर्नमेंट को टैक्स देता हूँ इस चीज़ के मैं, और ज़्यादा टैक्स देता हूँ लोगों से ज़्यादा, पूरी दुनिया से ज़्यादा हम लोग टैक्स पे करते हैं अपनी गवर्नमेंट को। गवर्नमेंट रिटर्न में क्या देती है हमें?
ठीक हो गया।
आप ये बताएं ना कि गवर्नमेंट ने रिटर्न में हमें जी कोई अच्छा सिलसिला हमारा बनवा दिया, हमारी सड़कें अच्छी करवा दी। और भाई गली मोहल्लों में जाके देखो क्या हो रहा है, रोटी पूरी नहीं हो रही, सड़कें कहाँ से गवर्नमेंट बनाएगी?
ठीक है। ठीक हो गया। और
आज से चंद साल पहले ना मैं India को अच्छा बोलता था। देखिए जो अच्छा कर रहा है हमारा हमसाया है, हम सबसे पहले उसे अच्छा कहेंगे। तो मेरे दोस्त जो है ना, मेरे दोस्त वो मुझे कहते थे वो तू पाकिस्तानी हो के ये क्या कर रहा है, और भाई वो तरक्की कर रहे हैं वो सब।
ज़बरदस्त, मैं एग्री करता हूँ।
आज वो दोस्त मेरे अपने मुंह से कहते हैं कि India बेस्ट। क्यों? कि हमें वो चीज़ें नज़र आ रही थी यार, हम लोग पाकिस्तानी मुब्बे वतन होके तो ठीक है, मुब्बे वतन हैं, पाकिस्तान के लिए हमारी जानें भी हाजिर हैं, लेकिन इन्हें शर्म दिलवाने के लिए ये बातें हो रही हैं सारी कि आप भी शर्म कर लो यार।
ऐसे ही है। ठीक है।
और भाई मोदी से नफ़रत करते हो उसे सीखो। आप ये देखिए कि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब दूसरी दुनिया में जाते हैं, उनसे जाके कहते हैं कि मैं, आप मेरे बड़े भाई हैं, मुझे शर्म आ रही है, लेकिन आप समझेंगे मांगने के लिए आ गए, लेकिन फिर भी हमारे हालात ऐसे हैं, मांगने के लिए मैं आ गया हूँ, मजबूरन आ गया हूँ।
हाँ हाँ। मजबूरन आ गए हूँ।
अरे भाई तुम्हारे लंदन में अरबों डॉलर के वो जो आपके वो क्या कहते हैं उसे, वो फ्लैट हैं, अरबों डॉलर के फ्लैट हैं, उसे डॉलर ही आएगा ना, डॉलर चाहिए पाकिस्तान को, तो मुब्बे वतन बनो ना यार, उन्हें बेचो, पाकिस्तान के काम आए, लोग आपको याद करें, आपने कब्रों में चले जाना, किसके लिए छोड़ के जाना है?
फ्लैट है, फ्लैट है। हाँ बिल्कुल।
तो वो लूटा हुआ है पाकिस्तान से,
ठीक हो गया।
आपको क्या
वापस दो। जो पढ़ा लिखा होगा ना वो तो इस बात को समझो जाहिल है, जिसका ब्रेन वॉश हुआ हुआ है, मुब्बे वतन मुब्बे वतन, वतन भी तो कुछ दे ना।
हाँ, हाँ। ठीक है। अच्छा।
India की तारीफ इसलिए की जाती है कि वो तारीफ के लायक है। जब आप तारीफ के लायक थे तो हम ऐसे खड़े होते थे कि भाईजान हमारा पाकिस्तान, और अभी भी पाकिस्तान हमारा है यार, उसे सही करने के लिए तड़प रहे हैं हम लोग कि वो उस मुल्क को हम सही करें, ये मुल्क हमारा दुनिया में फिर नाम बनाए।
तड़प रहे हैं, यही चीज़ है।
क्योंकि ये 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 बातें हम क्यों कर रहे हैं कि हम टैक्स देते हैं ना, तो उसके बदले हमारे मुल्क को हमें कुछ ना दो यार, हमारे मुल्क को तरक्की दे दो यार, उस मुल्क को ऊपर ले जाओ थोड़ा सा, जिसके लिए हम टैक्सेस दे रहे हैं, जिसके लिए हम पे करते हैं, इतनी मेहनत करते हैं हम लोग, इतनी कोशिश करते हैं कि हमारा मुल्क ऊपर जाए, और आप लोग खा पी के साइड पे बैठ जाते हो।
नेबर के साथ रिलेशन बेहतर करें। हम्म हम्म। हम्म हम्म। ठीक है।
India से दोस्ती करने में इस टाइम आपका फ़ायदा है, उन्हें कोई ज़रूरत नहीं है आपसे दोस्ती करने की, आप तो भूखे नंगे हो यार, आपसे क्या दोस्ती करनी है, उन्हें क्या फ़ायदा है। आप दोस्ती करोगे आपको क्या फ़ायदा मिलेगा, आपके खाने पीने की चीज़ें सस्ती मिलने लग जाएंगी, आपकी हर चीज़ में कमी आएगी।
और जब वो ऐसे ही है।
आप घी का पैकेट देख लो यार, आम घी का पैकेट, हाँ यहाँ पे क्या रेट है?
नहीं अभी वो वहाँ पे क्या रेट है, यहाँ पे क्या रेट है, क्या रेट यहाँ पे चल रहा है?
यहाँ पे तकरीबन छः सौ रुपये का एक पैकेट है, एक किलो वाला, और India में मेरे ख्याल से तीन साढ़े तीन सौ रुपये का होगा।
ठीक हो गया।
तो जब आप उनसे दोस्ती बनाओगे ना, आपके आलू, टमा टमाटर, प्याज, ईच एंड एवरीथिंग, ये छोटी छोटी चीज़ें जो है ना, हुआ था एक दौर में हमने देखा था India से ये चीज़ें आने लग गई हुई थी, दोस्ती अच्छी थी, और वो वो वाजपेयी साहब का दौर था।
के रिलेशन पे ठीक ठीक है। अच्छा, अभी जो India के फॉरेन मिनिस्टर है ना, उनसे एक दो दिन पहले किसी ने क्वेश्चन किया है कि जैसे श्रीलंका की आपने हेल्प की है मुश्किल वक्त में, ऐसे ही पाकिस्तान भी अभी मुश्किल वक्त में है, डिफ़ॉल्ट कुछ कह रहे हैं हो चुका है, कुछ कह रहे हैं होने वाला है, जो भी है, ठीक है, क्या आप पाकिस्तान की हेल्प करेंगे? तो उस पर उन्होंने ये नहीं कहा, देखें वो ये भी कह सकते थे नहीं भाई वो तो हमारे खिलाफ नफरत रखता है या हम उसके खिलाफ नफरत रखते हैं, हम नहीं हेल्प करेंगे। उन्होंने कहा है कि भाई ये डिपेंड करता है पाकिस्तान पर कि उसने आगे किस तरीके से चलना है, यानी कि ऑप्शन थोड़ी बहुत
ऑप्शन यही होता। देखिए मैं आपको बताता हूँ उसने ये क्यों बात की आपके साथ। जब आपने अपने चैनल्स पे अपने बच्चों के ज़हन में ये चीज़ बैठाई हुई कि India दुश्मन है, India से जंग करनी है, इसके अलावा कोई दिमाग ही नहीं यूज़ किया। अगर आपने अपने बच्चों को ये सिखाया होता ना India आपका दोस्त है, देखिए आज आप India से अपना हाथ बढ़ाएं तो सही दोस्ती का, आपको गले से लगाएंगे वो लोग, आ, क्योंकि आप एक एक ही माँ के बेटे हो, एक ही जगह से निकले हुए हो आप लोग, एक ही मुल्क से निकले।
हम्म हम्म। ऐसे ही है,
1947 से पहले सब एक ही जगह पे इकट्ठे रहते थे, इकट्ठे ही खाते थे पीते थे, कुछ भी नहीं था।
इकट्ठे थे,
ये सब ड्रामा था एक मुल्क को अलग करने के लिए।
ऐसे
जब ये गवर्नमेंट अलग हुई, मुल्क अलग हुए, तो देख लो फिर तरक्की किसने की, जिनका दुनिया में
हम्म ठीक, गोरों ने ये चाल की डिवाइड एंड रूल का उन्होंने किया कि भाई इन्हें तकसीम करो और इन्हें लड़ाओ।
जी और यार आप आप इतने बड़े वो बनने की कोशिश करते हो, आप एक बांग्लादेश अपना बचा नहीं सके और बांग्लादेश आपसे बहुत ऊपर चला गया।
अब तो अफगानिस्तान की भी हमारे एंकर पर्सन, एंकर हजरात एग्जाम्पल देते हैं, लेकिन वही बात जब हम करते हैं तो बुरा लगता है।
आप बातें करते। देखिए पाकिस्तानी इस टाइम थोड़ा ना परेशानी की हालत में है, आप भी थोड़ा सा नरम हो जाओ, ठीक है, जो गुजर गया उसे आप एक साइड पे करो।
बिल्कुल ऐसे ही है।
अब आने वाला टाइम देखिए, पाकिस्तान अगर नहीं रहेगा तो क्या हो जाएगा, आप समझिए। तो पाकिस्तान रहेगा, अल्लाह ना करे, अगर पाकिस्तान रहेगा तो आपका दोस्त है, उसके साथ आप ज्वाइंट हो, हम लोग ट्विंस भाई हैं हम लोग, आप समझें।
हम्म, अल्लाह ना करे अल्लाह ना <laughs> ऐसे ही है।
तो अब दोनों भाइयों को इकट्ठे होना चाहिए। और आपको मीडिया की बड़ी ही मैं आपके रिक्वेस्ट कर रहा हूँ इंडियन मीडिया से कि आप पाकिस्तान के हक में बोलना शुरू करें। और हक पता किस किस्म का, जैसे ये भाई बोल रहे हैं, दोस्ती वाली बात करें कि दोनों मुल्क दोस्ती करें।
हाँ बिल्कुल है।
ठीक है, इस टाइम हम बुरे हालातों में हैं, लेकिन ये हमेशा नहीं रहते। अगर इंडिया पाकिस्तान एक हो जाएं, आप बिलीव कीजिए कि दुनिया में इंडिया और पाकिस्तान का जोड़ नहीं मिलेगा आपको कहीं भी।
हम्म। ऐसे ही है मैं एग्री करता हूँ।
पूरी दुनिया में हो सकता है सुपर पावर एशिया में ये बन जाएं, ये भी हो सकता है, क्योंकि इंडिया टेक्नोलॉजी में, पढ़ाई में बहुत आगे जा चुका हुआ है।
हम्म हम्म। ऐसे ही है।
हम लोग टेक्नोलॉजी में थोड़े से पीछे हैं, पढ़ाई में। जो हक है यार बताना चाहिए।
बिल्कुल ऐसे ही है।
अब इंडिया का एक छोटा सा बच्चा पकड़ लें, उसकी टॉकिंग आप आपसे करवा लें, हालांकि आप पढ़े लिखे इंसान हो, मैं आपके लेवल का पढ़ा लिखा नहीं, लेकिन इंग्लिश में आप उससे नहीं जीत सकोगे।
मैं एग्री करता हूँ काफ़ी हाँ मैं बिल्कुल ऐसा ही है।
रियली मैं सही बात कर रहा हूँ। क्यों? उन्होंने अपने सरकारी स्कूलों में भी ऐसी एजुकेशन दी है कि जो बच्चे उनके टैलेंटेड।
ठीक है।
अभी आप देखें गूगल का सीईओ कौन है? इंडियन।
ठीक है।
किसी भी बड़ी पोस्ट पे देख लीजिए,
यूट्यूब का भी रिसेंटली बन गया है जो हम यूट्यूब के लिए वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं ना उसका सीईओ भी इंडियन ही है।
हाँ जी, उसका सीईओ भी इंडियन। कीन मानो इंडिया का शुक्र मनाओ, आप माइंड ना कीजिएगा पाकिस्तानियों को कह रहा हूँ।
ठीक है।
जिस हालात में आप हो आप जंग नहीं लड़ सकते, और इंडिया का शुक्रिया अदा करो कि वो आप पे जंग नहीं कर रहा, आप पे अटैक नहीं कर रहा, क्योंकि तो आप तो भूखे हुए हो उस टाइम, आपके पास ना बिजली है, ना पानी है, ना गैस है, ना डॉलर है, ना कुछ है, कैसे जंग लड़ोगे उनके साथ?
हम्म हम्म हम्म।
तो इंडिया
लेकिन हमें डराया तो हमेशा यही गया है कि भाई हम अगर डिफेंस बजट बढ़ा रहे हैं वो इंडिया के लिए इंडिया अटैक कर देगा हम अगर अपना जो भी कर रहे हैं वो यानी हमें जो दिखाया गया वो इंडिया
सर पता नहीं ये बात आप चलाओगे कि नहीं चलाओगे, क्योंकि इन चीज़ों की पाबंदी है हमारे पाकिस्तान में। आप यकीन करें,
ठीक है नहीं आप थोड़ा सा देख के बोलेंगे तो हम चलाएंगे।
मैं थोड़ा थोड़ा सा करता हूँ कोशिश।
हाँ हाँ
हमारी पाक आर्मी है जी, ज़बरदस्त आर्मी है और वो होनी चाहिए, उसके बगैर गुजारा नहीं है।
ठीक है।
लेकिन क्यों इतना पैसा क्यों आर्मी को दे रहे हो यार? इतना पैसा कि मुल्क का सत्तर परसेंट आप आर्मी को दे देते हो, फिर जब वो रिटायर होते हैं तो उन्हें प्लाट पे प्लाट भी देते हो, फिर उनकी लाखों रुपया जो है वो पेंशन भी होती है, फिर उन्हें नौकर चाकर भी मिलते हैं।
हम्म
भाई ये कोई अलग मखलूक नहीं है, ये हमारे टैक्सेस के पैसे हैं भाईजान, ये हम देते हैं।
ठीक है।
हम भूखे मर रहे हैं, हमारे बच्चों के इलाज नहीं हो रहे, टमाटर प्याज हमसे खरीदे नहीं जा रहे, तुम्हें करोड़ों रुपया दे रहे हैं। गवर्नमेंट को चाहिए अपने लोगों को सहूलतें दें, अपने लोग, अपने का मतलब अपने, हम उनके अपने हैं।
हम्म हाँ हाँ।
गवर्नमेंट को चाहिए अपने लोगों को। अब पाकिस्तानी बड़े टैलेंटेड हैं, इन्हें ईजी ना लें आप।
ऐसे ही है।
पाकिस्तानियों के दिमाग बहुत तेज़ हैं, बड़ा कुछ।
लेकिन अभी विजन और प्लेटफॉर्म नहीं है।
अभी देखिए एक प्रोडक्ट दिखाता हूँ, इसकी एडवर्टाइजिंग नहीं कर रहा, सिर्फ बताना चाह रहा हूँ, मेड इन पाकिस्तान क्लास।
ठीक है।
आप चेक करें चीज़ क्या बनी हुई है, और प्राइस इसके वेरी रीजनेबल, वेरी रीजन इसके होलसेल प्राइस है फोर फिफ्टी भाईजान।
ठीक हो गया। क्या प्राइस है इसकी?
ये पूरा ड्रेस है, ये पाकिस्तान बना रहा है, ये चाइना या इंडिया नहीं बना रहा।
ये साथ ये भी?
तो हमारी गवर्नमेंट अगर हमें सहूलतें देना तो हम पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट का एक नाम बने पाकिस्तान का।
ठीक हो गया। ऐसा ही है।
लेकिन मकसद ये है कि वही हमारी सारी फैक्ट्री बांग्लादेश में शिफ्ट हो चुकी हुई हैं, इधर कोई ट्रस्ट नहीं करता पैसा लगाने को।
लेकिन अभी तो फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं जो सच है। बांग्लादेश जा रहे
एक इमरान खान आया था बेचारा, जो हमें शुरू में बुरा लग, लग रहा था, अब समझ आ रही कि वही था जो इस मुल्क को आगे लेके जा सकता है भाईजान।
हाँ आपको इनकी बातें कैसी लगी आपने कमेंट में ज़रूर बताना है। मजीद ऐसे लोगों से हम कोशिश करेंगे कि बात करवाएं, जितना हो सके पीपल टू पीपल कनेक्शन करें, पॉजिटिविटी हम लोग क्रिएट करें, जितना हम हमसे हो सकेगा हम करेंगे। आपने वीडियो को शेयर करना है और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट, अल्लाह हाफिज़।
चलिए दोस्तों, वीडियो ख़त्म हो गया और आपने दोनों चैनलों पर देख लिया कि किस तरह के वो हैं। कमोबेश एक ही जैसे विचार थे आबिद भाई के, और मैं इनकी बातों से 90 परसेंट सहमत हूँ जो बातें इन्होंने कही हैं। 10 परसेंट से मैं क्यों असहमत हूँ वो मैं आपको आगे बताऊंगा। सहमत इस बात से हूँ कि भाई पाकिस्तान के लोगों को भी हक है ख़ुद के डेवलपमेंट का, उनको भी हक है सस्ती चीज़ें मिलने का, खाना सस्ता, सामान सस्ता, सहूलियतें मिलना, बिजली, पानी, ये सब मिलना, ये हक है भाई, ये बेसिक राइट्स हैं जो पाकिस्तान की सरकार को उन्हें देना चाहिए। अब मैं आता हूं कि क्यों मैं इनसे असहमत हूं। पहले सबसे पहले बात बताता हूं कि असहमति वाली बात से पहले एक और चीज़ याद आएगी, जो इन्होंने एक बात कही ना कि पाकिस्तान की पीढ़ी दर पीढ़ी में नफरत के बीज बोए गए हैं, अब वो नफरत के पौधे बड़े हो चुके हैं और आने वाली पीढ़ी में फिर से वो बीज बोए जा रहे हैं, तो आने वाली कई पीढ़ियां जो है वो नफरती हो चुकी हैं। इसका एग्जाम्पल देता हूं मैं, इसका एग्जाम्पल दूंगा कि सना के चैनल पर भी ऐसे बच्चों की बातें आई हैं और सोएब भाई के चैनल पर भी ऐसे बच्चों की बातें आई हैं। तो पहले मैं वो दोनों चैनलों पर जो बातें हुई हैं वो सुना देना चाहता हूँ, सुनिए।
अच्छा, मतलब घर वाले कहते हैं कि India हमसे जंग करता है, India हम पर कब्जा करना चाहता है, पाकिस्तान को अपना बनाना चाहता है, ये घर वाले कहते हैं।
जी।
आपको पता है कि पाकिस्तान में बहुत सारे हिंदू रहते हैं और मुसलमान जो हैं वो India में बहुत सारे रहते हैं।
बहुत ज़्यादा रहते हैं, ये इनको रहने नहीं देना चाहिए। जब तक मुसलमान नहीं बनेगा तब तक इधर ना रहने दे।
अच्छा, मतलब यहाँ के जो हिंदू हैं उनको इस्लाम कबूल करवाना चाहिए।
जी।
और ये आपके दिमाग में किसने डाला?
ये मम्मा ने।
कि India के बारे में जब आपसे कोई पूछे, मैं ये भी पूछ रहा हूँ, तो क्या सोच क्या सोचते हो, क्या माइंड में आता है? हमारा दोस्त है, हमारा दुश्मन है, कैसे रिलेशन चाहते हो?
India हमारा दुश्मन है, हम उनके साथ लड़ेंगे।
कश्मीर बनेगा पाकिस्तान।
कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। ये कहाँ से आप, मतलब ये स्कूल में आपको पढ़ाया जाता है ये?
ये जी, वो हमारा दुश्मन है India.
दुश्मन क्यों है, क्यों हम इतनी नफरत करते
वो हमारे कश्मीर को मारता है, मुसलमानों को मारते हैं।
यार मुसलमानों को मारते हैं और जुल्म।
कहाँ देखते हैं?
कश्मीर में जुल्म करते हैं।
कहाँ देखते हैं?
टीवी पे देखते हैं।
India वाले पर मुसलमानों पे जुल्म करते हैं, मारते हैं उन्हें, उन्हें उनके घर में जाके उन्हें मारते हैं।
इबादत नहीं करने देते, उन्हें मस्जिद जाने से रोकते हैं।
सुन लिया आपने, ये है वो नफरत जो बच्चे बच्चे के जहन में है। और मैं हमेशा अपने वीडियोस में बात कहता हूं कि अगर आपका जहन नफरती चीजों से भरा हुआ है तो पॉजिटिव बातें नहीं आ सकती। अब आते हैं कि जी दोनों ट्विंस थे। नहीं, ट्विंस नहीं थे। ट्विंस अगर होते तो दो भाई होते हैं, अलग अलग उनकी पैदाइश होती है।
हमारा आप हिस्सा थे। अगर आप एक बॉडी मान लो तो आप उसके एक पार्ट थे, वो बॉडी काट के अलग कर दी गई, कट गई, वो बंटवारा हो गया, तो हम ट्विंस नहीं हैं। इस बात से मैं असहमत हूं। दूसरी बात आते हैं कि जी भारत पाकिस्तान एक हो जाए। मेरा मानना है, मेरा शुरू से स्टैंड रहा है कि हमें एक होने की जरूरत क्या है। आप अब कुछ लोग कहेंगे कि जी नहीं, आपको दोस्ती बढ़ानी चाहिए, अमन की आशा करनी चाहिए। देखिए, अमन इसी में है कि हम दोनों अलग अलग रहें। अमन इसी में है कि आप अपना कमाई कीजिए, आप बिल्कुल डेवलप हो जाइए, आप दुनिया के नंबर वन कंट्री बन जाइए, ये हम चाहते हैं, बन जाइए आप, कोई रोकने वाला नहीं है। लेकिन हमें छोड़ दीजिए हमारे हाल पे, क्योंकि हमारा जो पिचहत्तर साल का इतिहास रहा है ना, और पिचहत्तर साल में जो हमने सबक सीखे हैं उनमें से एक सबक ये भी है कि हमने हर शांति की बात कर ली, सब कुछ कर लिया। चार बार जंग आपने पाकिस्तान ने हम पर थोपी, प्रॉक्सी वॉर हमारे खिलाफ अगर किसी ने छेड़ी तो पाकिस्तान ने छेड़ी, हिंदू मुसलमानों में भेदभाव कराना चाहा, अलग अलगाव करना चाहा, वो पाकिस्तान ने हमेशा किया है और अभी भी कर रहा है। तो हमें, हम बस इतना चाहते हैं सारे पाकिस्तान से कि जी भाईचारा, दोस्ती सब कुछ अपने अपने मन में रखिए, अपने अपने घर में रहिए, हम अपने घर में रहते हैं, आप अपने घर में रहिए, आप अपने घर को बेहतर बनाइए, आप अपने घर को सेव करिए, आप अपने घर में खूब कमाइए, अरबों डॉलर कमाइए, दुनिया की नंबर वन इकॉनमी बन जाइए, लेकिन हमें छोड़ दीजिए, हमें बख्श दीजिए। हो सकता है सोहेब भाई को भी मेरी बात बुरी लगे, वो बात मेरी बात से अग्री ना करें, या सना जी को भी अग्री ना करें, आबिद भाई को मेरी बातें बुरी करें, लेकिन प्रैक्टिकली ये बात सोचिएगा, 75 इयर्स में हमने बहुत कोशिशें की, लेकिन उन कोशिशों ने हमेशा हमें जख्म दिए हैं। अब हम जख्म सहने के उसमें नहीं है, स्टेट में नहीं है। हमने अपना अलग रास्ता अख्तियार कर लिया, हमने आपको आपको सब कुछ दे दिया, आपको जो चाहिए था वो सब दे दिया। अब आपको अपने पैरों पर खड़ा होना है कि आपको लुढ़क जाना है, वो सब कुछ आपके ऊपर डिपेंड करता है। हमारे ऊपर डिपेंड मत होइए, हमारी सब्जियों के ऊपर डिपेंड मत होइए, आप खुद उगाइए, खुद सस्ती कीजिए, आप अपनी पॉलिसीज बनाइए, आप अपनी सरकार से जवाब मांगिए। आप इंडियन से ही मत कहिए कि जी दोस्ती कर लेते हैं, बिजनेस शुरू कर लेते हैं, ये कर लेते हैं, वो कर लेते हैं। क्यों करना है? आप सेल्फ मेड बनिए, जैसे हम बन रहे हैं धीरे धीरे। ऐसा तो नहीं है कि हमारे पास मुश्किलें नहीं थी या हम शुरू से ही सब कुछ खुद ही उगा रहे थे, नहीं किया ना हमने, हमने धीरे धीरे उसको डेवलप किया। तो यकीन करता हूं कि मेरी बातों से आप लोग अग्री करेंगे, और जो अग्री नहीं करेंगे तो प्लीज़ वो कमेंट में बताएं कि आप क्यों अग्री नहीं करते हो मेरी बातों से। तो जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।